नमस्कार साथियों, आज आपका बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है प्राणायाम, मुद्रा बंध एवं ध्यान साधना। ये योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम का नमा अध्याय है, यूनिट है इस पाठ्यक्रम की, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जहाँ तक हम समझते हैं कि अभी तक आप एक एक करके सारी यूनिट्स का जो आपने अध्ययन किया है, तो आपको पता लगा होगा कि किस तरह से योग एक एक सीढ़ी के माध्यम से ऊपर चढ़ने की साधना है। और जैसा कि बड़ा स्पष्ट बताया गया है योग के परिचय में कि योग जो है वास्तव में एक ऐसी ध्यान साधना है जिसके माध्यम से व्यक्ति समाधि तक चला जाता है। और योग का वास्तव में परम लक्ष्य भी यही है कि व्यक्ति को योग से समाधि में वो जाना चाहिए, यही लक्ष्य माना जाता है। तो इस टॉपिक में हम प्राणायाम की बात करेंगे, मुद्रा बंध की बात करेंगे और ध्यान साधना की बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में आज आचार्य कौशल कुमार सर हैं, जो योग इंडिया फाउंडेशन से हैं। मैं आचार्य जी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आचार्य जी, हमारे स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
Thank you.
और साथ ही हमारे साथ डॉक्टर तबस्सुम फातिमा, आप भी इस कार्यक्रम से जुड़ी रही हैं हमारे साथ एकेडमिक एक्टिविटीज़ में और लेखन सामग्री में भी हमारे साथ रही हैं, तो आज वो भी हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ी हैं। और आप जो है योग और नेचुरोपैथी जो संस्थान है थाने मुंबई में, वहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। मैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ।
नमस्कार।
साथियों, आपका भी बहुत बहुत अभिनंदन और स्वागत। आप एक एक यूनिट को बखूबी अब तक पढ़ते आए हैं, तो जैसा कि मैंने बताया कि बहुत इम्पोर्टेंट ये हमारा यूनिट है और इसमें हम प्राणायाम की बात सबसे पहले करते हैं। तो सबसे पहले मैं आचार्य कौशल जी से प्राणायाम का जो शाब्दिक अर्थ है कि प्राणिक ऊर्जाओं का नियंत्रण या प्राणों को विस्तार देना, तो सबसे पहले हम उनसे बातचीत करेंगे कि वास्तव में प्राणायाम के विषय में योगी हैं, उन्होंने क्या-क्या कहा है।
वस्तुतः प्राणायाम जो है वह दो शब्दों से मिलकर के बना है, प्राण और आयाम। प्राण का मतलब तो प्राण होता ही है, आयाम का मतलब है विस्तार देना, नियमन करना या नियंत्रण करना। प्राणायाम से जब हम अपने प्राणों पर नियंत्रण कर लेते हैं तो उस संपूर्ण क्रिया को हम प्राणायाम कहते हैं।
वैसे तो प्राणायाम शब्द का जिक्र जो है वेद आदि समय से ही शुरू हुआ है, प्रारंभ से ही शुरू हुआ है, लेकिन महर्षि पतंजलि ने जो इसको परिभाषित किया है वह है कि तस्मिन शते श्वास प्रश्वास योर गति विच्छेदा प्राणायाम। श्वास कहते हैं कि जो हम श्वास को अंदर लेते हैं उसको हम श्वास कहते हैं, और ये प्राण से अभिव्यक्ति श्वास और प्रश्वास का होता है। दूसरा प्रश्वास है, जो श्वास हम बाहर निकालते हैं उसे प्रश्वास कहा जाता है। इसे पूरक और रेचक भी कह सकते हैं आप। इसकी गति का विच्छेद, विच्छेद का अभिप्राय यहाँ पर ठहरा देना या रोक देना है। जब हम श्वास प्रश्वास की गति को रोक देते हैं तो उसे हम प्राणायाम कहते हैं, यानी यहाँ पर रोकने का अभिप्राय कुंभक है। महर्षि पतंजलि ने चार प्रकार के प्राणायाम बताए हैं, एक बाह्य, एक आभ्यंतर और एक स्तंभ वृत्ति, और चौथा है कि बाह्य आभ्यंतर विषयाक्षेपी चतुर्था। लेकिन आगे के ग्रंथों में, जैसे हठयोग के ग्रंथों में, वहाँ पर यद्यपि प्राणायाम को कुंभक भी कहा जाता है और प्राणायाम शब्द से भी अभिहित किया गया है, लेकिन इसको आठ प्रकार का वहाँ पर बताया गया है। और मूलतः आप कितने भी प्रकार का बताएं, लेकिन मूलतः इनका जो लक्ष्य है वह है अपनी जो प्राण ऊर्जा है उसको नियंत्रण में लाना। होता यह है कि हमारी प्राण ऊर्जा उसका निरंतर क्षय होता रहता है, यानी वह डाइवर्टेड रहती है, और डाइवर्टेड होने की वजह से जो हमें ऊर्जा मिलनी चाहिए, जो हमारे अंदर वास्तव में शक्ति है, जो अंतर्निहित शक्ति है, उसका उपयोग नहीं हो पाता है। वह सारी शक्ति बाहर की ओर गमन करती रहती है। प्राणायाम और योग आदि क्रियाएं इसलिए हैं कि आप अपनी उस ऊर्जा को अपने अंदर समेट सकें और उस ऊर्जा को दिशांतरित करके समाज के लिए या आप अपने लिए, अपने अपने ऊर्ध्वगमन के लिए, अपनी समाधि के लिए, जैसा कि चौहान साहब ने भी कहा कि योग का मतलब समाधि है, योग का मतलब कैवल्य है, उस अवस्था तक पहुंच जाएं तो उसमें प्राणायाम बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है।
बिल्कुल आचार्य जी, आपने बहुत ही सुंदर ढंग से प्राणायाम का अर्थ बताया। ये बिल्कुल सत्य है कि प्राणायाम के माध्यम से जो हमारी ऊर्जा है, जो बाहर की ओर गमन करती रहती है, उसको एक सही दिशा में हम इस्तेमाल कर सकें, प्राणायाम के माध्यम से उसको हम ठीक दिशा में ला सकें, यही इसका उद्देश्य भी है। तो जिसमें भी जीवन है वही गतिशील है, वही कार्यशील है। जीवनी शक्ति जो है वो बहुत मायने रखती है। और प्राण के जो स्वरूप हैं, यदि हम उनकी बात करें, कार्य के अनुसार उनके पांच रूप माने जाते हैं, जो प्राण, अपान, समान, उदान और व्यान। तो प्राण का जो स्थान है वो हृदय में है, अपान का स्थान गुदा में है, समान का स्थान नाभि में है और उदान का जो स्थान है वो कंठ में है और व्यान का स्थान जो है वो सर्व शरीर में है। और जो प्रधान प्राण जिसको हम कहते हैं, महाप्राण इसको हम कहते हैं, तो इनमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है ये प्राण तथा अपान जो है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माने गए हैं। यहाँ जैसा कि बताया रेचक, पूरक और कुंभक, तो इसके माध्यम से रेचक आप समी समझ चुके होंगे कि किस तरह से श्वास को नासिका से बाहर निकालकर उसकी स्वाभाविक गति पर नियंत्रण करना जो है रेचक कहलाता है। पूरक में श्वास को नासिका से अंदर खींचकर उसकी स्वाभाविक गति पर नियंत्रण करना पूरक कहलाता है और कुंभक के माध्यम से श्वास प्रश्वास दोनों गतियों पर नियंत्रण करके प्राण को जहाँ के तहाँ रोक देना कुंभक कहलाता है। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है और यहाँ हम जानते हैं प्राणवाही नाड़ियाँ कि प्राणवाही नाड़ियाँ क्या हैं और मुख्य रूप से किन किन नाड़ियों का यहाँ जिक्र होता है। जी आचार्य जी।
मूलतः वैसे तो हमारे यहाँ हठ योग ग्रंथों में बहत्तर हज़ार नाड़ियों की चर्चा है कि बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ हैं। शिव संहिता कहती है कि साढ़े तीन लाख नाड़ियाँ हैं, लेकिन कहने का अभिप्राय है कि ढेर सारी नाड़ियाँ हैं और यही नाड़ियाँ हमारे प्राण शक्ति को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाती हैं। लेकिन मूल रूप से तीन नाड़ियों का स्थान बहुत महत्वपूर्ण है। वह है ईड़ा, जो बाईं तरफ होती है, और दूसरी जो पिंगला है दाहिनी तरफ होती है, और बीच में सुषुम्ना होती है। सुषुम्ना कहा यह जाता है कि सुषुम्ना वह हम लोगों में केवल निष्क्रिय अवस्था में रहती है। उसे कुंडली ने, कुंडलिनी ने उसे उसके मार्ग को रोक करके वहाँ पर वह सुसुप्त अवस्था में होती है। उसी को हमें जागृत करना होता है। प्राणायाम के माध्यम से हम अपनी उस कुंडलिनी शक्ति को वहाँ से जहाँ वह सोई हुई है उसको जगा करके अपने प्राणवायु को जो बाहर की तरफ गमन करता रहता है ईड़ा या पिंगला में, या आप यूँ कहें कि सांसारिक वृत्तियों में वह घूमता रहता है, उसे हमें अंतर्मुखी करना होता है, अंदर की ओर करना होता है। और कहने का अभिप्राय है कि उसे हमें सुषुम्ना नाड़ी में प्रवेश करवाना होता है और सुषुम्ना नाड़ी में प्रवेश करके हम अपनी उस शक्ति को बहुत ऊपर तक ले जा सकते हैं। जैसे सबसे जो आधार चक्र है हमारा वह मूलाधार चक्र है। वहाँ से मूलाधार चक्र का अभिप्राय कि सांसारिक वृत्तियाँ, सांसारिक गतियाँ, उससे वहाँ से हम उठा करके उसको पूर्णता तक ले जा सकते हैं, शिव तत्व तक ले जा सकते हैं, परमात्मा तक ले जा सकते हैं। कहने का अभिप्राय है कि जो हमारी ग्रंथियाँ हैं, जो हमारी बाधाएँ हैं, अनेकों प्रकार की जो हम छः छः हमारे चक्र हैं, यह बाधा हैं वास्तव में। इन बाधाओं को तोड़ करके हमें अनंत, जिसे हम शिव या परमात्मा कहते हैं, वहाँ तक पहुँचा देने पहुँचा देने का ही प्राणायाम का लक्ष्य होता है और यही हमारी नाड़ियों का इनका कार्य होता है।
बहुत ही सुंदर सर आपने बताया आचार्य जी।
बहुत इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है और जहाँ तक जहाँ मैं समझता हूँ कि इस पाठ्यक्रम में जो Yoga Teachers Training Programme है, इसमें जो लोग जुड़े हैं उन्हें सही मायने में प्राण और प्राणायाम और प्राणवाही नाड़ियाँ ये इन्हें स्पष्ट रूप से समझ आनी चाहिए। यहाँ सर जिक्र आता है कि बाईं नासिका जो है वो उसको चंद्र नाड़ी कहते हैं या दाहिनी नासिका को हम सूर्य नाड़ी कहते हैं। इसके बारे में उष्ण या शीतल स्वभाव का भी जिक्र हमारे वेद शास्त्रों में आता है और योग शास्त्रों में स्पष्ट रूप से बताया गया है। तो इसके बारे में सर क्या बताना चाहेंगे?
जी, होता है, अगर आप एनाटॉमी और फिजियोलॉजी पढ़ें तो उसमें होता है कि हमारे ब्रेन के दो हिस्से हैं, एक दाहिना मस्तिष्क और एक बायां मस्तिष्क। दाहिना मस्तिष्क उसे हम पैरासिम्पैथेटिक नर्व से डिनोट करते हैं और बायां जो है उसे हम सिंपैथेटिक से डिनोट करते हैं। और यह हमारे शरीर में जो कार्य करता है वह उल्टी दिशा में कार्य करता है। जैसे दाहिना मस्तिष्क जो है वह बाएँ शरीर, शरीर के बाएँ अंग को प्रभावित करता है और बायां मस्तिष्क शरीर के दाहिने अंग को प्रभावित करता है। तो यह एनाटॉमिकली और फिजियोलॉजिकली भी ये है कि जो दाहिना मस्तिष्क है वह ठंडा होता है और बायां मस्तिष्क वह गर्म प्रवाह देता है। तो बाईं तरफ जो हमारा बायां शरीर का भाग है जिसे हम ईड़ा नाड़ी से करते हैं या चंद्र नाड़ी से करते हैं, और यह हमारी मानसिक ऊर्जा होती है, मानसिक शक्ति होती है। उस पर माने हमारे देखें कि जो हमारी शक्ति है, जो हमारे अंदर असीम शक्ति भरी है, ये वह दो प्रकार की है, एक तो मानसिक और दूसरी जो ऊर्जा हमारी शारीरिक है। तो बाईं जो है नाड़ी वह हमारी मानसिक ऊर्जा जिसे हम चंद्र नाड़ी कहते हैं या ईड़ा नाड़ी कहते हैं, इसको डिनोट करता है। और दूसरा जो सूर्य नाड़ी है, यानी हमारी जो ऊर्जा है, शारीरिक शक्ति है, वह दाहिने से डिनोट होता है। इन दोनों में हमें संतुलन करना होता है। तो सामान्यतः हम देखें कि हमारी ऊर्जा या तो हम मन से बहुत ज़्यादा सोचते विचारते रहते हैं, मन, मन ही हमारा चलता रहता है, बहुत चंचल चल रहता है, और या हम अपने शरीर से ही कार्य करते रहते हैं, दोनों में संतुलन नहीं हो पाता है। तो हमारे यहाँ हठ योग ग्रंथ में, हठ प्रदीपिका में कहा गया है कि चले वाते चले चित्तम, जब वायु चलती है यानी श्वास चलती रहती है तो हमारा चित्त जो है वह चंचल रहता है। चले वाते चले चित्तम निश्चलम निश्चले भवेत, अगर आप एक को निश्चल कर दें तो दूसरा भी निश्चल हो जाता है, यानी वो चलते रहता है। अगर आप उसको निश्चल कर दें, और योग हमारा यही बताता है, प्राणायाम आदि की जो क्रियाएँ हैं, षटकर्म है, प्राणायाम है, मुद्रा है, बंध है, समाधि है, वो यही बताते हैं कि कैसे आप अपनी जो वायु चल रही है उसको आप कुंभक में ले जा कर के कैसे उसको स्थिर कर दें। जब वह स्थिर होता है तो निश्चित रूप से हमारे, हमारा चित्त भी स्थिर हो जाता है। तो इसीलिए कहा गया है कि चले वाते चले चित्तम निश्चलम निश्चलम निश्चले भवेत योगी मापनोति तथा वायुम निरोधयेत। इसलिए वो कहते हैं कि योगियों को अपनी वायु का निरोध करना चाहिए, कुंभक करना चाहिए। तो जैसा कि आपने कहा कि बायां जो है वह ठंडे का प्रतीक है, हमारी मानसिक शक्ति का प्रतीक है, चंद्र शक्ति का प्रतीक है, और दाहिना हमारे शारीरिक शक्ति का प्रतीक है, ऊर्जा शक्ति का प्रतीक है, और यह गर्म होता है, ग्रीष्म होता है। तो हमें इस ठंडे और गर्म इन दोनों के बीच से हट, माने दोनों से हट करके इनके बीच में सुषुम्ना की ओर ले आना है अपनी शक्ति को। तो प्राण को जब हम, जब तक ये चलते रहते हैं तब तक तो वह ईड़ा शक्ति और पिंगला शक्ति में रहता है। जब हम उसे स्थिर कर देते हैं कुंभक के द्वारा, कुंभक के अभ्यास से, और कुंभक भी दो प्रकार का होता है, एक तो सहित कुंभक, जब आप प्रयास करके उसको रोकते हैं अपनी श्वास को, अपने वायु को, और दूसरा जब वह बिना प्रयास के रुक जाती है, जब आपकी इतना अभ्यास हो जाता है, इतना आप दक्ष हो जाते हैं, कुशल हो जाते हैं, तो वो बिना प्रयास के रुक जाता है, तो उसे हम केवल कुंभक कहते हैं। तो उसकी है कि जब हम उस केवल कुंभक पर आ जाते हैं तो हमारे, हमारा जो प्राण है वह पूरी तरह से रुक जाता है और प्राण बिल्कुल पूर्ण नियंत्रण में आ जाता है, और प्राण ही जीवन है। प्राण पर नियंत्रण करने का मतलब कि आपने जीवन पर नियंत्रण कर लिया, तो आपका जीवन, आपकी आयु, आपका आरोग्य, आपका ये सारी चीज़ें आपके नियंत्रण में आ जाती हैं। तो इस तरह से ये ठंडा गर्म और ये जो बीच का भाग है, इनका मूलतः कहने का अभिप्राय यही है कि हम यहाँ से ठंडे और गर्म से, उष्णता से और ग्रीष्मता से, ठंडेपन से यहाँ से हटा करके हम बीच स्थिति में ले आएँ अपने प्राण को, जहाँ पर हमारा प्राण पूरी तरह से स्थिर हो जाता है।
आचार्य जी, आपने बहुत ही ठीक तरीके से शास्त्रों के विधि अनुरूप जो है आपने सारी चीज़ें बताई और योग शास्त्रों में जहाँ भी जिस तरह की ये बातें आई हैं, मैं समझता हूँ कि Yoga Teachers Training Programme के जो ट्रेनीज हैं उनको ठीक मायने में ये समझनी चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों को उनको आगे एक्सप्लेन भी करना है। तो ये कार्यक्रम और भी महत्वपूर्ण हो जाता है और उनको हर तरह से स्पष्टीकरण देने में आसानी हो, इसलिए सपोर्टिंग कार्यक्रम भी हम उनको तरीके तरीके से भिन्न भिन्न तरीके से देते रहेंगे। ये हमारा प्लान है। यहाँ जब हम प्राणायाम की बात कर रहे हैं तो जब भी प्राणायाम कराना होता है उसके अभ्यास की आवश्यकता होती है, तो किस तरह की सावधानियाँ होनी चाहिए, शुद्धता, स्वच्छता या और क्या मतलब सावधानी हो सकती हैं, उसके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो डॉक्टर तबस्सुम जी से यहाँ मेरा ये प्रश्न होगा कि अभ्यास करते वक्त किस तरह की आवश्यकताएँ और किस तरह की सावधानियाँ इनको ट्रेनीज को जो है वो करनी चाहिए। जी।
देखिए, अभी तक हमने प्राणायाम का जो शाब्दिक रूप है इन सब के बारे में बहुत ही अच्छे ढंग से जाना। अब आता है कि उसका अभ्यास करने की तैयारी कैसे करें। तो तैयारी से पहले कुछ सावधानियाँ बरतनी बहुत ज़रूरी हैं। जैसे कि सबसे ज़रूरी है कि आसपास का जो वातावरण है वो बिल्कुल ही शुद्ध हो, क्योंकि हमने प्राणवायु की बात करी तो जब तक वातावरण ही शुद्ध नहीं होगा तो प्राणवायु शरीर के अंदर कैसे जाएगा। तो जहाँ तक संभव हो सके खुले हवादार जगह हम इसका अभ्यास करें। आसपास की जगह बिल्कुल साफ़ सुथरी हो, कोई गंदगी ना हो। और तो जो अभ्यास करने का अभ्यासी हैं वो अपने इंद्रियों पे भी संयम रखें, जैसे क्रोध में, चिंता में, इस तरह का उनका जो मानसिक संतुलन होना भी बहुत ज़रूरी है। तो
यानी चित्त जो है वो एक जगह होना चाहिए उनका, शांत चित्त में करें और अपने मन को एकाग्र करने की कोशिश करें।
शांत रहे जी, हाँ, एकाग्र करके, जी जी,
बिना मतलब उसके आसन के या बिना मैट के इस तरह का अभ्यास बिल्कुल ना करें।
वंचित नहीं है। जैसे कई है कि आजकल तो बहुत ज़्यादा इधर उधर से भी ज्ञान प्राप्त करके लोग कर लेते हैं, तो खड़े होकर के या कुर्सी पे बैठ के, तो ये सब गलत है। सही अवस्था में सही स्थान पर बैठ करके और मन और चित्त को शांत करके इसका अभ्यास शुरू करना बहुत ही अच्छा रहता है। और साथ ही साथ जैसे कि अगर हम इसको अभ्यास किन लोगों पे ज़्यादा महत्वपूर्ण है इसका भी हमें ध्यान रखना है, क्योंकि प्राणायाम स्वयं के लिए तो है, स्वयं के जैसे हमने बताया अपने चित्त को कंट्रोल करने के लिए, अपने मन के संयम के लिए, लेकिन जो रोगी हैं उनके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण ये एज ए थेरेपी या उनको उनकी जो रोग है उनको कंट्रोल करने के लिए, ठीक करने के लिए भी आजकल इसका अभ्यास बहुत ही आवश्यक हो गया है। खास करके जो दमा के रोगी हैं, उच्च रक्तचाप के रोगी हैं, हृदय के रोगी हैं, उनके लिए अगर वो सही ढंग से सही विधि के अनुसार इसका अभ्यास करें तो बहुत हद तक ये जो बड़ी-बड़ी बीमारियां हैं जैसे कि ब्लड प्रेशर है, लंग्स से संबंधित या फेफड़ों के रोग हैं जैसे ब्रोंकाइटिस है, दमा है, और सबसे इम्पोर्टेंट मानसिक रोग जो हैं जैसे अनिद्रा है, नींद की नींद ना आना, गुस्सा आना या फिर सही ढंग से अपने मन को कंट्रोल ना करना, डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, ये जो बड़ी-बड़ी बीमारियां हैं जो मूलतः लोग इसका दवाइयों से या दूसरी औषधियों से ठीक करने की प्रयास करते हैं, जो कि इसका सही इलाज नहीं है। तो केवल प्राणायाम का ही सही ढंग से अभ्यास करने से इन बड़ी-बड़ी बीमारियों से बिना किसी दवा के काफ़ी हद तक हम इनको कंट्रोल भी कर सकते हैं।
बिल्कुल आपने ठीक कहा, जो प्राणायाम है वो वास्तव में दीर्घायु प्रदान करता है, शरीर में तेज बल ओज को बढ़ाता है और अभ्यास सभी प्रकार के जो विषय विकार हैं, काम क्रोध, इनको सबको जो मोह है, ईर्ष्या है, द्वेष भाव है, इनको भी दूर करता है। और जैसा बताया तनाव से मुक्ति मिलेगी। आप चिंता में रहते हैं तो चिंता मत करिए, चिंतन करिए किसी भी चीज़ का, ये बहुत आवश्यक है। लोग जो है चिंतन को कभी-कभी चिंता में बदल देते हैं। चिंतन आवश्यक है, चिंता की आवश्यकता नहीं है। और बुढ़ापा जो लोगों को आ जाता है क्योंकि काम की अधिकता बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो ऑक्सीजन की मात्रा अधिक से अधिक हमारी बॉडी में कब जाएगी, जबकि हम प्राणायाम के माध्यम से अधिक ऑक्सीजन को अंदर इनटेक करेंगे। तो ये सब चीज़ें बहुत आवश्यक हैं। तो ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जो ब्लड प्रेशर के लोग हैं या बहुत हृदय रोगी हैं, इस तरह के जो लोग हैं, उन लोगों को अभ्यास जो है कुशल नेतृत्व वाले योग टीचर के उसमें करें तो ज़्यादा अच्छा है मार्गदर्शन में। अन्यथा योग टीचर को भी ध्यान रखना है कि उनकी कैपेसिटी को ध्यान रखते हुए, उनके रोग को ध्यान रखते हुए उसको कराएँ। और शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाने का काम जो है प्राणायाम करते हैं। तो ये बहुत सारी महत्वपूर्ण जो है जानकारी आपको इसके संबंध में दी। यहाँ प्राणायाम के विषय में हम ज़्यादातर कई प्राणायाम के नाम सुनते हैं, अनुलोम विलोम है, नाड़ी शोधन प्राणायाम है और भस्त्रिका है, भ्रामरी है। तो हम शास्त्र में जो अलग-अलग जिस तरह से घेरंड संहिता में कुछ बताया गया है और दूसरे हमारे शास्त्रों में भी प्राणायाम की चर्चा की गई है, तो कितने प्रकार के बताए हैं ये हम आचार्य जी से पूछना चाहेंगे। आचार्य जी, जो घेरंड ऋषि जी ने जो चर्चा की है प्राणायाम की घेरंड संहिता के अनुसार, उसका क्या मतलब, कितने प्रकार के वो होते हैं, एक ये हमें बताना है। और भी कहीं ये चर्चा आती है, जैसे हठ प्रदीपिका में भी आठ प्रकार के हालांकि प्राणायाम उसमें भी बताए गए हैं, तो उन दोनों में डिफरेंस क्या है?
अगर हम प्राणायाम के विषय में ठीक से जाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो हमें महर्षि पतंजलि के प्राणायाम पर आना होगा। महर्षि पतंजलि ने चार प्रकार के प्राणायाम बताए हैं। एक तो बाह्य का, बाह्य वृत्ति का, और आंतरिक आभ्यंतर का, और तीसरा स्तंभ का, और चौथा फिर विषयाक्षेपी का। उनका कहने का अभिप्राय है कि प्राणायाम जब हम करते हैं तो प्राणायाम के करते समय जो जितना हम श्वास लेते हैं, जैसे एक सामान्य व्यक्ति श्वास लेता है, वह एक सामान्य व्यक्ति की बात अगर हम करें तो वह दो सेकंड में अंदर लिया और दो सेकंड में बाहर निकालता है, यानी कि चार सेकंड में उसका एक श्वास प्रश्वास होता है, और मिनट में अगर हम देखें तो पंद्रह होता है।
उसकी गति में परिवर्तन करने को प्राणायाम कहते हैं। अब गति में हम परिवर्तन क्यों करते हैं? आप देखें कि सामान्य स्थिति में हम देखें कि हमारा जो मन होता है, चित्त होता है, वह एक बहुत तनाव की स्थिति में रहता है। तनाव में ना रहे फिर भी चंचलता में तो रहता ही है। तो उस स्थिति में हम ज़्यादा श्वास लेते हैं। ज़्यादा श्वास लेने से, यानी कि श्वास जैसे हम मिनट में पंद्रह लेते हैं तो उसमें हम पंद्रह से बीस लेते हैं, कुछ लोग पच्चीस लेते हैं, जो बहुत स्ट्रेस में रहते हैं वो पच्चीस तीस लेते हैं। या आप देखें कि जब आपको कोई रोग होता है तब आप ज़्यादा श्वास लेते हैं, तो उस स्थिति में हमारी जो प्राण शक्ति है वह क्षय होती रहती है। तो इसका जो लॉजिक बनाया गया था कि हम कैसे अपनी प्राण शक्ति को नियंत्रित कर सकें, उसको कम कर सकें, तो जो एक सामान्य आदमी पंद्रह लेता है उससे भी कम उसे करना है। तो जब आप उससे भी कम करते रहेंगे तो आपका आयु का वैसे ही बढ़ जाता है, क्योंकि आपने कम श्वास ली तो कम श्वास ली तो ज़्यादा दिन तक जीवित रहेंगे। और इतना ही नहीं, उससे आपकी आरोग्यता भी, शरीर की आरोग्यता की, जैसा मैडम ने कहा कि हमारे शरीर की आरोग्यता भी उससे बढ़ती है। और कहा भी गया है कि प्राणायाम आरोग्यता भी देता है, शुद्धि भी देता है, और तीसरा जो है वह आपको चित्त की चंचलता को रोकता है। जहाँ तक आपने घेरंड संहिता की कहा, तो जो हमारे हठ योग ग्रंथ हैं, चाहे वह घेरंड संहिता हो या हठ प्रदीपिका हो, दोनों में लगभग बराबर ही हैं, एक ही तरह के हैं, दोनों आठ आठ प्राणायाम की चर्चा करते हैं। बस थोड़ा सा एक बहुत माइनर डिफरेंस है, लेकिन वह डिफरेंस कोई स्वभावगत डिफरेंस नहीं है, तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि दोनों वही चीज़ बताते हैं। अब उसमें क्या बताते हैं, मूलतः जो है प्राणायाम वे दो प्रकार के होते हैं। एक तो प्राणायाम होता है जो गर्मी पैदा करता है, जो शरीर में शरीर में गर्मी पैदा करता है। दूसरा प्राणायाम होता है वह शांति, वो ठंडापन लाता है। इसके दृष्टि से अगर हम देखें तो जैसे आपने अनुलोम विलोम और नाड़ी शोधन कहा, तो अनुलोम विलोम और नाड़ी शोधन नाम का तो कोई प्राणायाम ना तो हठ योग प्रदीपिका में है, ना घेरंड संहिता में है। लेकिन उन्होंने जो अष्ट कुंभक की बात की है इन दोनों लोगों ने, उसके पहले ये कहा है कि नाड़ियों को शुद्ध करना चाहिए। तो नाड़ियों को शुद्ध करने के लिए उसमें उन्होंने अनुलोम विलोम दिया है, लेकिन प्राणायाम उसका नाम नहीं दिया है उन्होंने। उन्होंने ये कहा है कि हमें नाड़ी शुद्धि पहले कर लेनी चाहिए, फिर उसके बाद प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए, कुंभक का अभ्यास करना चाहिए। तो उसमें उन्होंने अनुलोम विलोम या नाड़ी शोधन जो भी कहें, वो एक ही दोनों का एक ही पर्याय है। तो उसमें उन्होंने कहा है कि आप बाईं नासिका से गहरी और धीमी श्वास अंदर भर लें जितना भर सकते हो, फिर उसको अंदर रोक लें जितना आप, जितनी देर तक आप सहजता से रोक सकते हो, और फिर उसको आप बाहर निकालें, दाहिनी नासिका से बाहर निकालना है। और फिर दाहिनी नासिका से ही वैसे ही लंबी और गहरी ले लें और फिर रोकें और फिर उसको बाईं नासिका से बाहर निकाल दें, तो यह एक चक्र होता है। तो इस तरह से अनुलोम विलोम जो है या नाड़ी शोधन, ये हमारी नाड़ियों को शुद्ध करता है।
बाकी इसके अतिरिक्त जो हैं वे या तो श्वास को तेज करने वाले प्राणायाम हैं या तो श्वास को धीमे करने वाले प्राणायाम हैं। तो जैसे कुंभ, जैसे हमारा भ्रामरी है, भस्त्रिका है, शीतकारी है, शीतली है, ये सारे प्राणायाम गर्मी और ठंडी वाले हैं। शीतकारी और शीतली हैं, ये जैसे गर्मी के दिनों में अगर हम इनका अभ्यास करें और योग्य मार्गदर्शन में अभ्यास करें, ये ध्यान रखना है हमें कि इसको बिना योग्य मार्गदर्शन में किए यह आपको और नुकसान भी पहुंचा देता है। तो योग्य मार्गदर्शन में अगर हम इसका अभ्यास करें तो आप देखें कि ये जो blood pressure, high blood pressure है, लो ब्लड प्रेशर है, हाइपरथायराइड है, हाइपोथायराइड है, इस तरह की हाइपर एसिडिटी है, इस तरह की समस्याओं का निदान कर देता है। दूसरा, जैसे भस्त्रिका वगैरह हैं, ये हमारे शरीर में गर्मी पैदा करते हैं, तो हम ठंड में इसका अभ्यास कर सकते हैं। वैसे तो हमारे यहाँ ये कहा गया है, ग्रंथों में कहा गया है कि वसंत ऋतु में अभ्यास प्रारंभ वसंत ऋतु या उसमें करें, शरद ऋतु में करें। ये दोनों ऋतुएं ही प्राणायाम या योगिक अभ्यास के लिए महत्वपूर्ण होती हैं। लेकिन जब आप प्राणायाम में दक्षता प्राप्त कर लें तो फिर आप हमेशा करते रह सकते हैं। तो कहने का अभिप्राय है कि जो मूलतः प्राणायाम हैं वो एक तो जल्दी जल्दी श्वास लेने वाले प्राणायाम हैं और एक गहरी श्वास लेने वाले प्राणायाम हैं। जल्दी श्वास लेने वाले जो प्राणायाम हैं वे हमारे मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देते हैं और मेटाबॉलिक रेट को भी बढ़ा देते हैं। और दूसरा, चूँकि हल्के झटके से होते हैं तो हमारे शरीर में जो पहले बहुत कार्बन या प्राण के विपरीत जो क्रियाएं भरी रहती हैं उनको बाहर निकाला जाता है। आप उनको बाहर निकाल दें और फिर जब आप गहरी श्वास वाले प्राणायाम करें तो इससे आपके अंदर प्राण शक्ति या हम जिसे ऑक्सीजन कहते हैं वह बढ़ जाता है। और जो बढ़ जाता है तो हमारा मस्तिष्क, हमारा शरीर शुद्ध होता है, चंचलता दूर होती है। और सबसे महत्वपूर्ण, योग में यह चंचल, यह दूर करना लक्ष्य नहीं है, जो योग का सबसे बड़ा लक्ष्य है वह स्थिरता होती है। स्थिरता से ही हमारी प्राण शक्ति जो है ऊर्ध्वगमन होती है और हम अपने पूरी शक्तियों का सदुपयोग कर पाते हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत ही बढ़िया तरीके से आपने बताया कि किस तरह से प्राणायाम और कितने उसके भेद और भेदों के विषय में भी आपने बहुत स्पष्ट किया। आजकल जो चर्चा होती है कि अनुलोम विलोम प्राणायाम या नाड़ी शोधन प्राणायाम, तो ये प्राणायाम की दृष्टि से प्राणायाम नाम इनका कहीं भी नहीं है, कहीं जिक्र नहीं है। हालांकि आजकल बहुत ज़्यादा इसका जिक्र होता है। तो ये जान लेना हमारे जो टीनेज हैं उनको बहुत आवश्यक है कि अनुलोम विलोम या नाड़ी शोधन प्राणायाम की यदि हम बात करते हैं तो वो वास्तव में प्राणायाम नहीं है। प्राणायाम करने से पहले की वो स्थिति है जो प्राणायाम के लिए तैयार करती हैं और उसके योग्य बनाती हैं।
वैसे घेरंड संहिता में जो सहित, सूर्यभेदी, उज्जाई, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा, केवली, ये घेरंड संहिता में आठ प्रकार बताए हैं। और हठयोग प्रदीपिका में शीतकारी, सूर्यभेदी, उज्जाई, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा, प्लावनी। तो केवली, प्लावनी का थोड़ा सा डिफरेंस जो है इनमें दिखाई देता है। बाकी लगभग सभी जो प्राणायाम हैं इनका आप अभ्यास जो हमारे प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की जो क्लासेज है उसमें आप कर रहे होंगे निश्चित रूप से, और कराया भी आपको जाएगा। तो उसमें आपको ठीक से विशेषज्ञता भी हासिल करनी है, वो स्किल आपको लेना है जिसके माध्यम से आप दूसरों को प्राणायाम करा सकें। क्योंकि देखिए अपने आप को करना एक अलग बात है और दूसरे को कराना बिल्कुल डिफरेंट थिंग। तो आपको स्किल प्राप्त करना है, वो आपको दक्षता जो है वो हासिल करके आपको आगे बढ़ना है। तो ये आपको ठीक से समझना बहुत आवश्यक है। मैं समझता हूँ कि ये कार्यक्रम आपको बहुत अच्छा लगा होगा और प्राणायाम की विशेष जानकारी विस्तृत रूप से आपको थ्योरेटिकल जानकारी ये दी गई है। आप अपनी क्लासेस ठीक से अटेंड करें, वहाँ अभ्यास भी ठीक से करें, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। आपको आगे समाज में भी दूसरे लोगों को भी ये कार्यक्रम जो है वो करना है, चलाना है, अभ्यास कराना है, तो आपको ठीक से जानना आवश्यक है। मैं यहाँ इस कार्यक्रम के इसमें स्टूडियो में हमारे साथ जो आए हैं विशेषज्ञ, उनका बहुत बहुत स्वागत के साथ साथ उनका अभिनंदन करते करते उनको विदा लेता हूँ उनके साथ में। सर, आप हमारे स्टूडियो में आए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और आपका भी डॉक्टर तबस्सुम जी बहुत बहुत धन्यवाद। आप दोनों को मेरा नमस्कार और आपको भी साथियों मेरा नमस्कार।